बीजेपी के नेताओं का नाम लगातार मारपीट से जुड़ी घटनाओं में सामने आ रहा है अब नया मामला आगरा से सामने आया है जहां बीजेपी सांसद वा एससी आयोग के अध्यक्ष राम, शंकर, कठेरिया के सामने ही उनके गार्ड और समर्थकों ने टोल पर बवाल मचा दिया दरसल शोशल मीडिया पर एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें देखा जा सकता है कि टोल पर बीजेपी सांसद के गार्ड और समर्थक करमचारियों से मारपीट कर रहे हैं जानकारी के अनुसार DJP सांसत के काफिले को रोकने के बाद तोल पर करमचारियों से भहस हो गई जुसके बाद सांसत कठेरिया के गाड्स ने तोल कर्मियों की पिटाई कर दी पूरा वाक्या CCTV में कैद हो गया इस पूरी घटना के दोरान बीजे पिसान सद भी वही मौजूद थे मेरे उनके पास पहुंचते पहुंचते उनका बंदा सीधे वह सांसजी सीधे बोले इसके पेट में गोली दो सब्सक्राइब नहीं की और लोगों ने रंडा लेकर के यह नहीं समझा कि मेरी गाड़ी है वह मेरे गाली के पीछे जैसी गाली दूसरी गाली निकली है जबकि मेरे सुरच्छा करी उस गाली में जी और इसके कराण उननों रंडा लेकर के टोल से 50 मीटर आगे लकनव रोड आपको बता दे कि हाल के दिनों में नेताओं के जरिये मारपीट किये जाने के कई मामले सामने आए हैं इससे पहले मध्यपृदेश में बीजेपी के विधायक अकाश वीजेवर्ग्या ने अधिकारी के साथ मारपीट की थी जिसके बाद उन्हें जेल भी जाना पड़ा था